अस्सलाम वालेकुम। Chapter number 10 forms and functions in plants और टॉपिक है हमारा vessels and tracheids. Tracheids are elongated, tubular, heavily lignified dead cells having large hollow cavities. अब ये जो Trachieds होते हैं ये लंबे होते हैं और इनकी जो सेल वॉल है वो थिक होती है, लिग्निफाइड होती है, सख्त होती है और एक्चुअली इनके अंदर कैविटी मौजूद होती है, यानी ये अंदर से खाली होते हैं या होलो होते हैं। They have oblique transverse wall making tracheids spindle shape, यानी इनकी कुछ इस तरह से ऑब्लिकली ट्रांसवर्स वॉल होती है जिसकी वजह से इनकी शेप कुछ इस तरह की स्पिंडल शेप बन जाती है। They are found in XYLEM acting as supporting tissues in addition to transport of water and dissolve organic salts. अब ये XYLEM के अंदर पाए जाते हैं और जब हमने XYLEM का स्ट्रक्चर पढ़ा था जब भी हमने इनके बारे में पढ़ा था तो ये XYLEM के अंदर एक्चुअली क्या काम कर रहे होते हैं कि कंडक्शन ऑफ वाटर और डिसॉल्व मिनरल की ट्रांसपोर्ट के अंदर आ, अपना मेजर रोल प्ले कर रहे होते हैं और साथ ही साथ क्योंकि ये सख्त होते हैं इसलिए प्लांट को सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रहे होते हैं। नेक्स्ट टाइप के जो सेल्स हैं वो हैं vessels. Vessels को हम ट्रेकिया के नाम से भी जानते हैं and these vessels are like tracheids but have no transverse wall and placed end to end forming a structure like open water pipeline. अब ये जो vessels हैं ये भी Trachieds की तरह की होती हैं, यानी लंबी लंबी होती हैं और इनकी जो सेल वॉल है वो भी थिक और लिग्निफाइड होती है, सख्त होती है, सपोर्ट प्रोवाइड कर रही होती है। हाँ, लेकिन Trachieds की तरह इनकी ट्रांसवर्स वॉल्स नहीं होती, लिहाजा इनकी स्पिंडल शेप नहीं होती, बल्कि इनकी शेप जो है वो किसी पाइप की मानंद होती है और ये पाइप जो है ये किनारों के साथ एक दूसरे के ऊपर इस तरह से जुड़े हुए होते हैं, यानी पौधे के निचले हिस्से से जड़ों से लेकर और पौधे की पूरी लंबाई तक जिस तरह से कोई पाइपलाइन जुड़ी हुई होती है। They are also found in XYLEM acting like tracheids और ये vessels भी XYLEM के अंदर पाई जाती हैं, XYLEM के सेल्स हैं और Trachieds की तरह ये भी वाटर ट्रांसपोर्ट के अंदर हेल्प कर रही होती हैं। डिज़ोल्व मिनरल को पौधे की जड़ों से लेकर ज़मीन से जड़ों के ज़रिए एब्जॉर्ब करके और फिर पौधे के डिफरेंट पार्ट तक पहुंचा रही होती हैं और पौधे को सपोर्ट प्रोवाइड कर रही होती हैं।